तो हेलो गाइस, मैं रोहित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका Jupiter classes में। तो गाइस अब की बार JKP Constables पार के 45 डेज के CRASH COURSE में गाइस अभी तक हम अपने 18 डेज का कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं। I hope कि आप सबने उसको एंजॉय किया होगा। तो गाइस आज हम उसी सीरीज में अपने डे नंबर 19 पे हैं। तो गाइस आज हमारा रहने वाला है historical background of Indian constitution का पार्ट सेकंड, जिसमें हम क्राउन रूल के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ठीक है गाइस, आओ आज की हम कोटेशन देखिए। गाइस एपीजे अब्दुल कलाम सर ने एक बहुत अच्छी बात कही है। कहते हैं कि जितनी भी बर्ड्स जो होती हैं वो बारिश के टाइम क्या होती हैं, अपने लिए एक शेल्टर ढूंढती हैं, रहने के लिए जगह ढूंढती हैं। लेकिन ईगल जो होती है वो मतलब इतना ऊंचाई पे जाती है कि जहां पर बारिश ही नहीं पहुंचती, यानी कि वो बादलों से भी ऊपर चले जाती है, यानी कि बारिश जो है वो तो बादलों से नीचे आएगी। ठीक है, इनका कहने का ये कोटेशन का इसका ये तात्पर्य है कि यानी कि आपको भी अपनी जो उड़ान है उसको ऊंचा रखना है। ठीक है गाइज, कभी भी आपको ये नहीं सोचना है कि बस मुझे बस इतना ही करना है, मेरा काम हो गया। ठीक है, आपको क्या करना है, अपनी मंजिल की ओर बढ़ते ही रहना है, बढ़ते ही रहना है गाइज। तो ठीक है, यह है हमारा आज का टॉपिक जो हम पढ़ने वाले हैं, द क्राउन रूल 1858 से इसका टाइम पीरियड है 1947 तक, जो कुछ इंपॉर्टेंट एक्ट हैं। आज ही हम इसको लेसन को खत्म करने की कोशिश करेंगे। और हाँ, एक बात है कि इसको वीडियो को एंड तक देखेगा, क्योंकि इसमें मैंने आपके कुछ इसी लेसन के रिलेटेड मैंने कुछ आगे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी डाले हुए हैं। ठीक है गाइज, आओ स्टार्ट करते हैं। देखो गाइज, ये है पहली स्लाइड। क्राउन रूल जो है 1858 से इसका आप पीरियड है 1947 तक। इसमें पहला एक्ट है इस सीरीज में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है। इसको रिवॉल्ट ऑफ 1857 के बाद इसको गाइस इनेक्ट किया गया था। इसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस और द सिपाही म्यूटिनी भी कहते हैं। ठीक है गाइस, ये एक्ट जो है इसको act for the good government of India भी कहा जाता है। और इसने क्या किया, इस एक्ट ने जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसको अबॉलिश कर दिया, और जो ट्रांसफर ऑफ पावर यानी कि जो गवर्नमेंट की पावर जो थी, टेरिटरी जो थी, रेवेन्यू जो था, वो सब ब्रिटिश क्राउन के मतलब उसको सौंप दिया। ठीक है, मतलब उसको सारी पावर जो है उसको ट्रांसफर कर दी इस एक्ट ने। तो आओ अब इस एक्ट के कुछ फीचर्स के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि इसके फीचर्स क्या क्या हैं, इसने क्या क्या प्रोवाइड किया। सबसे पहले इस एक्ट ने क्या प्रोवाइड किया कि जो हमारी गवर्नमेंट जो है, यानी कि जो इंडिया जो है वो किसके नाम पे गवर्न होगी, यानी कि हर मैजेस्टी के नाम पे गवर्न होगी। ठीक है, और इस एक्ट ने सबसे बड़ा काम क्या कर दिया, जो इंडिया का गवर्नर जनरल जो था उसको वाइसराय ऑफ इंडिया बना दिया। ठीक है, पहला काम इसने ये किया। और जो वाइसराय जो था वो डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव था किसका गाइस, ब्रिटिश क्राउन का। और जो पहला वाइसराय बनाया गया उसका नाम था लॉर्ड कैनिंग। ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, आपके एग्जाम में भी पूछा जा सकता है गाइस। ठीक है, इससे क्या हुआ कि जो डबल गवर्नमेंट का सिस्टम था, ठीक है, वो खत्म हो गया, यानी कि डबल गवर्नमेंट का थी यहाँ पे। एक तो यहाँ पे बोर्ड ऑफ कंट्रोल था, दूसरा कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स था। तो एक क्वेश्चन गाइस मैं यहाँ से आपसे पूछना चाहूंगा कि जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल था उसका क्या काम था और जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे उनका क्या काम था, क्योंकि ये मैं आपको पिछली वीडियो में पढ़ा चुका हूं। और इस एक्ट ने क्या काम किया, और इसने एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, इंडिया के लिए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का ऑफिस इसने क्रिएट किया, ठीक है। उसको कंप्लीट अथॉरिटी दे दी कि जो वो इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन पे कंट्रोल कर सकता है। और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है ये ब्रिटिश कैबिनेट का एक मेंबर था, ठीक है, और पूरा ही अल्टीमेट अथॉरिटी था ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए, मतलब रिस्पॉन्सिबल था उनके लिए, ठीक है। और ब्रिटिश और कंप्लीट अथॉरिटी था इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। और इसने एक्ट ने क्या एस्टैब्लिश किया, 15 मेंबर काउंसिल जो है इंडिया की उसको एस्टैब्लिश किया, ठीक है, जिससे असिस्ट किया जाता था, जो असिस्ट करते थे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को, ठीक है। तो काउंसिल जो थी एक एडवाइजरी बॉडी थी और इसका जो चेयरमैन था काउंसिल का, जो 15 मेंबर की काउंसिल थी उसका चेयरमैन जो था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था। और ये एक्ट जो है ये लार्जली कन्फाइंड था सिर्फ जो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है इंडिया की, ठीक है, उसको सुधारने के लिए, ठीक है। और इसको सुपरवाइज और कंट्रोल कहां से किया जाता था गाइस, इंग्लैंड से। इसने मतलब कि सिस्टम जो है हमारे गवर्नमेंट का उसको बिल्कुल भी क्या किया, चेंज नहीं किया जो इंडियन, जो इंडिया में प्रिवेल था, बल्कि इसने क्या किया, इसने सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव को जो मशीनरी थी उसको सुधारने की कुछ हद तक कोशिश की।
तो गाइज इस एक्ट के बाद क्या हुआ कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को लगा, जब क्या हुआ कि हम रिवॉल्ट ऑफ 1857 हुआ, सिपाही म्यूटिनी हुआ, उसके बाद जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसको ये ज़रूरत महसूस हुई कि अब उसको करना है इंडिया के बारे में, एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में उसको कुछ सोचना पड़ेगा। तो इसलिए उसने क्या किया, उनकी एक एसोसिएशन ने क्या काम किया कि 3 एक्ट्स को यहाँ पे इनेक्ट किया। उनमें से पहला एक्ट था ब्रिटिश पार्लियामेंट में 1861 का, 1892 का और 1909 का। तो आओ इन एक्ट के बारे में थोड़ा-थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं।
तो सबसे पहला एक्ट जो उन्होंने 1857 के बाद किया, ठीक है, इंडिया की एडमिनिस्ट्रेशन को सुधारने के लिए, तो पहले इन्होंने 1858 वाला एक्ट किया जो हमने पीछे डिस्कस किया। उसके बाद Indian council act of 1861, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिकल हिस्ट्री है इंडिया की उसमें। अब इस एक्ट के कुछ फीचर्स देखते हैं क्या क्या हैं। सबसे पहले इस एक्ट ने क्या किया, इसने यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशन की शुरुआत की, ठीक है, जिसमें इसने क्या किया, इंडियंस को लॉ मेकिंग प्रोसेस में एसोसिएट किया, जोड़ दिया। और इसने यहाँ पे क्या प्रोवाइड किया कि वाइसराय जो है क्या करेगा, वाइसराय जो है कुछ लीड इंडियंस को नॉन ऑफिशियल मेंबर जो होंगे उसकी एक्सपेंडेड काउंसिल के उसमें क्या करेगा, नॉमिनेट करेगा। और इसी सिलसिले में क्या हुआ कि 1862 में लॉर्ड कैनिंग जो उस वक्त के वाइसराय थे, हमारे पहले वाइसराय जिनको हम कहते हैं इंडिया के, उसने 3 इंडियंस को उसकी लेजिस्लेटिव काउंसिल में, देखो लेजिस्लेटिव काउंसिल क्या होती है, एक लॉ मेकिंग बॉडी होती है, ठीक है, जहां पे लॉज को बनाया जाता है, ठीक है। वो कौन से कौन से मेंबर थे? Raja of Banaras, Maharaja of Patiala and sir Dinkar Rao. इन तीन लोगों को जो इंडिया के थे उनको अपनी उसमें जो उनकी लेजिस्लेटिव काउंसिल थी उसमें उनको नॉमिनेट कर दिया। और इस काउंसिल एक्ट ने दूसरा क्या काम किया गाइज, इसने एक और नई लेजिस्लेटिव काउंसिल यहाँ पे बनाई, किसके लिए? बंगाल, एनडब्ल्यूएफपी जिसे कहते हैं नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस, और पंजाब, ठीक है। ये इस्टेब्लिश कब हुई? 1862 में, 1866 में और 1897 में रिस्पेक्टिवली। ये तीनों क्या हुई, इनको एस्टैब्लिश किया गया। और इसने क्या किया, इस एक्ट ने यानी काउंसिल एक्ट ने क्या किया, इसने वाइसराय को पावर दे दी कि वो रूल्स एंड आर्डर्स यहाँ पे बना सकता है, ठीक है, जिससे वो काउंसिल के बिजनेस की ट्रांजैक्शन कर सकता है, ठीक है। और इसमें क्या कर सकता है, और इसने एक रिकॉग्निशन दी, जो पोर्टफोलियो सिस्टम जो है वो इसी एक्ट ने स्टार्ट किया, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग ने 1859 में गाइस ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका, चुका है और आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ये जो पोर्टफोलियो सिस्टम है वो किसने इंट्रोड्यूस किया, वो किया गाइस लॉर्ड कैनिंग ने। कब किया? 1859 में। इसके अंडर क्या था कि जो वाइसराय की जो काउंसिल के मेंबर होंगे उनको इंचार्ज, मतलब उनको चार्ज दिया जाएगा एक या ज्यादा डिपार्टमेंट का गवर्नमेंट के, ठीक है, और वो ऑथराइज होंगे कि वो फाइनल ऑर्डर को इश्यू कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी जो उनका डिपार्टमेंटल मैटर है उसके रिलेटेड, यानी कि फाइनल अथॉरिटी होंगे। और इस एक्ट ने दूसरा क्या काम किया, इसने जो वाइसराय था, ठीक है, उसको पावर दी कि वो ऑर्डिनेंसेस भी इश्यू कर सकता है, ठीक है, किसकी कॉन्फ्रेंस के बगैर, लेजिस्लेटिव काउंसिल के बगैर, ठीक है। ऑर्डिनेंसेस क्या होता है, ये भी एक लॉ होते हैं जो शॉर्ट टर्म के रहते हैं, ठीक है, इमरजेंसी के टाइम वो भी बना सकता है, ठीक है। और इन ऑर्डिनेंसेस की लाइफ कितनी होगी, 6 मंथ। मैंने आपको पहले कहा कि ऑर्डिनेंस जो होता है वो थोड़े टाइम के लिए कुछ कानून यहाँ पे बनाया जाता है। फिर इन्हीं काउंसिल एक्ट की सीरीज में दूसरा एक्ट है 1892 का, उसके फीचर्स जानने की कोशिश करते हैं, उसके जा-, उसके फीचर्स क्या क्या थे। इस एक्ट ने क्या किया, इसने जो एडिशनल जो नॉन ऑफिशियल मेंबर जो थे उनको बढ़ा दिया, ठीक है, central and provincial legislative council में। लेकिन उसने एक चीज यहाँ पे मेंटेन कर दी, उनमें ऑफिशियल मेजोरिटी रखी, ठीक है, यानी कि नॉन ऑफिशियल मेंबर को तो उसने यहाँ पे इंक्रीज किया, लेकिन इसने ज्यादा किसको, ऑफिशियल मेंबर जो थे उसको ही क्या करा, मेंटेन करके रखा। और इसने क्या इंक्रीज किया, इसने लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है उसके फंक्शन को इंक्रीज किया और उनको पावर दी कि वो बजट यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है, और जो एग्जीक्यूटिव को क्वेश्चन भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला इसने क्या काम किया इस एक्ट ने, इस एक्ट ने क्या किया, इसने कुछ लिमिटेड और इनडायरेक्ट प्रोविजन बनाए किसके लिए, इलेक्शन के लिए। इसमें कुछ जो नॉन ऑफिशियल सीट जो थी सेंट्रल और लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में, उनको फिल अप करने के लिए उसने कुछ क्या बनाया यहाँ पे, एक इनडायरेक्ट प्रोविजन बनाया इलेक्शन का, ठीक है। जो वर्ड इलेक्शन आया ना यहाँ पे, ठीक है, ये इस एक्ट में यूज नहीं किया गया था, बल्कि ये जो प्रोसेस जो था इसको डिस्क्राइब किया गया था कि नॉमिनेशन होगी, ठीक है, किसके बेस पे कुछ बॉडीज बनाई जाएंगी, उनकी रिकमेंडेशन पे के बेस पे यहाँ पे नॉमिनेशन होगी, ठीक है। अब इसी सीरीज में हमारा एक अगला एक्ट था INDIAN COUNCIL ACT 1909। इस एक्ट को MORLEY मिंटो रिफॉर्म भी कहा जाता है, ठीक है। लॉर्ड मॉर्ले कौन थे? उस वक्त के सेक्रेटरी थे हमारी स्टेट फॉर इंडिया के, यानी पहले ही कहा पिछले एक्ट में जब हमने डिस्कस किया तो वहां हमने कहा कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को एक फाइनल अथॉरिटी यहाँ पे बनाया गया था, ठीक है। और लॉर्ड मिंटो जो थे वो उस वक्त के वाइसराय थे। तो इसने क्या किया, इसने जो यहाँ पे लेजिस्लेटिव काउंसिल था उनका साइज बढ़ा दिया, सेंट्रल और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के साइज को इंक्रीज कर दिया, ठीक है। इसने क्या किया कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर जो थे उसने इसके 16 से 60 तक पहुंचा दिए, ठीक है, इंक्रीज करके। और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थे वो यूनिफॉर्म नहीं थे, ठीक है, वो मतलब के सेम नहीं थे। और इसने क्या किया, इस एक्ट ने जो क्या रखी, ऑफिशियल मेजोरिटी इसने भी रखी सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, लेकिन जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थी तो वहां पे उसने क्या रखी, नॉन ऑफिशियल, यानी कि जो नॉन ऑफिशियल मेंबर होंगे, जो ऑफिशियल काम नहीं करेंगे, उनको उसने मेजोरिटी में रखा। इसने क्या किया, जो पिछले वाला एक्ट था हमारा उसने क्या किया था, उसमें उन्होंने एक प्रोविजन रखा था कि उन्होंने ऑफिशियल जो मेंबर्स थे उनको तो इंक्रीज किया था, लेकिन उन्होंने क्या रखा था कि ऑफिशियल की जो मेजोरिटी थी उन्होंने वहां पे रखी थी, रिटर्न रखी थी। तो लेकिन यहाँ पे इसमें क्या हुआ कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव जो काउंसिल है उन्होंने उसमें ही इन्होंने क्या रखी, मेजोरिटी रखी, ठीक है, ऑफिशियल मेजोरिटी रखी, लेकिन नॉन ऑफिशियल मेजोरिटी उन्होंने किसमें रखी, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, ठीक है गाइस। और इस एक्ट ने दूसरा क्या काम किया, इसने जो डेलिबरेटिव फंक्शन थे लेजिस्लेटिव काउंसिल के दोनों लेवल पे, चाहे वो कौन सा हो, सेंट्रल हो या प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल हो, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल देखेंगे कि जो मेंबर्स जो थे उनको सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछे जा सकते थे, ठीक है, रेजोल्यूशन जो है बजट पे मूव कर सकते थे और वगैरह वगैरह कुछ काम कर सकते थे, ठीक है, उनके फंक्शन को उन्होंने बढ़ा दिया। और इसने क्या प्रोवाइड किया, फर्स्ट टाइम इसने एक इंडियंस की एसोसिएशन को क्या किया, प्रोवाइड किया एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, जो वाइसराय और गवर्नर, गवर्नर्स जो थे उनकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल में इंडियन एसोसिएशन को इसने पहली बार प्रोवाइड किया। और जो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा पहले इंडियन बने जिन्होंने वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल को ज्वाइन किया और ही उसको क्या किया, उनको एक लॉ मेंबर की तरह वहां पे अपॉइंट किया गया था, ठीक है गाइज। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है, ठीक है, इसलिए इसको याद रखिएगा।
और इस एक्ट ने क्या काम किया गाइस, 1909 का जो MORLEY मिंटो रिफॉर्म भी इसे कहते हैं, और इसने यहाँ पे कम्युनल रिप्रेजेंटेशन का एक सिस्टम यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया मुस्लिम्स के लिए कि वो क्या करेंगे। और यहाँ पे इसने सेपरेट इलेक्टोरेट का एक कंसेप्ट यहाँ पे लाया, ठीक है। इसके अंदर क्या था कि मुस्लिम जो हैं वो मुस्लिम वोटर्स के जरिए ही क्या होंगे, इलेक्ट होंगे। इसलिए इस एक्ट ने क्या कर दिया, इसने कम्युनलिज्म को लीगलाइज कर दिया और लॉर्ड मिंटो को फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट कहा जाता है। गाइस ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है बहुत सारे एग्जाम में कि कम्युनल इलेक्टोरेट का जो फादर है किसे कहा जाता है, वो कहा जाता है गाइस लॉर्ड मिंटो। और इस एक्ट ने क्या प्रोवाइड किया, इसने separate representation of presidency, corporation, chamber of commerce, university and zamindars, इनके लिए भी इसने सेपरेट रिप्रेजेंटेशन प्रोवाइड करी, ठीक है गाइस। तो फिर गाइस हमारे आगे आ जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, ठीक है गाइस। सॉरी यहाँ पे डब्ल्यू आई लिखा गया है, इसको मैं अपनी पीडीएफ में ठीक कर दूंगा। तो क्या है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, ठीक है। अब ये क्या था, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 जो था इसे इनेक्ट किया गया था 1919 में, और ये फोर्स में कब आया था, 1921 में। इस एक्ट को मोन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी कहा जाता है, ठीक है, और इसे MONTFORD रिफॉर्म भी कहा जाता है, ठीक है, इसे याद रखेगा। अब इसमें क्या था, जो मोन्टेगू थे उस वक्त के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे इंडिया के, और लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो थे वो उस वक्त के कौन थे गाइस, वाइसराय थे। तो इस एक्ट के कुछ फीचर्स देखते हैं, क्या क्या फीचर थे इस एक्ट के, इसने क्या किया इस एक्ट ने। तो गाइस अब हम इस एक्ट के कुछ फीचर्स जानने की कोशिश करते हैं, यानी कि जो 1919 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उसके फीचर में क्या था, इसने क्या किया, जो सेंट्रल कंट्रोल था हमारी प्रोविंसेस के ऊपर उसको थोड़ा रिलैक्स किया, कम कर दिया। उसमें इसने क्या करा कि डिमार्केट किया और सेपरेट किया सेंट्रल एंड प्रोविंशियल सब्जेक्ट को। देखे इसने एक अच्छा काम किया, क्या किया कि अलग अलग कर दिया सेंट्रल और प्रोविंशियल सब्जेक्ट को, ठीक है। इसने क्या कर दिया, प्रोविंशियल सब्जेक्ट को ट्रांसफर्ड एंड रिजर्व्ड में क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। अब ट्रांसफर सब्जेक्ट क्या थे और रिजर्व सब्जेक्ट क्या थे। ट्रांसफर सब्जेक्ट जो है उसको कौन एडमिनिस्टर कर, एडमिनिस्टर करेगा, कौन उसको मतलब उस पे वो करेगा, वो करेगा गवर्नर, उसको एडमिनिस्टर करेगा, फंक्शन करेगा गवर्नर, ठीक है। और उसको जो एड करेगा यानी कि उसकी जो हेल्प करेंगे कौन करेंगे, लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है गवर्नर की हेल्प करेगी, ठीक है। जो रिजर्व सब्जेक्ट होंगे वो क्या करेंगे, उनको एडमिनिस्टर कौन करेगा, गवर्नर करेगा और उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल करेगी, लेकिन वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए। ट्रांसफर जो सब्जेक्ट जो है वो क्या होंगे, वो लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे, लेकिन जो रिजर्व सब्जेक्ट जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे। और जो दूसरा काम किया इस एक्ट ने इस एक्ट ने दूसरा काम किया, पहली बार बाई कैमरलिज्म और डायरेक्ट इलेक्शन को कंट्री में इंट्रोड्यूस कर दिया गया, ठीक है। जैसे इसलिए क्या हुआ कि जो इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है उसको रिप्लेस कर दिया बाई कैमरल लेजिस्लेचर से, जिसे आज भी जो है हमारा बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, यानी कि लोकसभा है और राज्यसभा है, ठीक है। उस वक्त भी क्या बनाया गया, अपर हाउस बनाया गया और लोअर हाउस बनाया गया, यानी कि अपर हाउस को काउंसिल ऑफ स्टेट बोल, बोला जाने लगा और लोअर हाउस को लेजिस्लेटिव असेंबली बोला जाने लगा। और जो मेजोरिटी ऑफ द मेंबर जो थे बोथ द हाउसेज के, उनको डायरेक्ट इलेक्शन के जरिए क्या कहता था, चूज किया जाता था। और इसमें क्या होता था कि उनको three of the six member, six में से थ्री मेंबर जो होंगे वाइसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के, ठीक है, other than in the commander in chief, यानी कमांडर इन चीफ के अलावा जो तीन मेंबर होंगे सिक्स में से, वो क्या होंगे गाइस, वो इंडियंस होंगे, ठीक है गाइस। ये इसका इंपॉर्टेंट स्टेप है। और इसने क्या कर दिया, देखो जो पिछले एक्ट में हमने पढ़ा कि जो MORLEY मिंटो रिफॉर्म्स थी उन्होंने कम्युनल यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन को इंट्रोड्यूस किया, उसने इसको क्या कर दिया, और एक्सटेंड कर दिया और इस प्रिंसिपल को आगे बढ़ाया। इसने क्या किया, सेपरेट इलेक्टोरेट प्रोवाइड कर दिया सिख्स को भी, इंडियन क्रिश्चियंस को भी, एंग्लो इंडियंस को भी। देखो एंग्लो इंडियंस क्या होता है, यानी कि जो बाहर वाले लोग इंडिया में रहते हैं, ठीक है, और यूरोपियंस को भी। तो अब इसने क्या कर दिया, इस एक्ट ने दूसरा क्या काम कर दिया, इसने फ्रेंचाइज प्रोवाइड कर दी। फ्रेंचाइज क्या होता है गाइड, राइट टू वोट जो होता है, लेकिन कुछ न, लोगों को, ज्यादा लोगों को नहीं, कुछ लोगों को, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ किसके बेसिस पे, प्रॉपर्टी के बेसिस पे, टैक्स के बेसिस पे, एजुकेशन के बेस पे, यानी कि जिसका प्रॉपर्टी होगी उसको राइट टू वोट दिया जाएगा, फ्रेंचाइज दिया जाएगा, ठीक है। इसने देखो फ्रेंचाइज तो इसने लोगों को प्रोवाइड किया, लेकिन किन लोगों को किया, लिमिटेड पीपल को किया, ठीक है गाइस। और इसने क्या किया, इसने एक हाई कमिश्नर फॉर इंडिया का एक नया ऑफिस क्रिएट किया लंदन में, ठीक है, और transfer to him some of the functions hitherto performed by secretary for state. और जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के जरिए को जो फंक्शन यहाँ पे किए जाते थे उसमें से कुछ फंक्शन जो है उसको, कुछ काम जो है उनको ट्रांसफर कर दिए, ठीक है। और इस एक्ट ने क्या प्रोवाइड किया, इसने यहाँ पे पीएससी पब्लिक सर्विस कमीशन की इस्टेब्लिशमेंट इस एक्ट ने प्रोवाइड किया हमें। इसलिए सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन को 1926 में क्या कर दिया, सेटअप कर दिया गया, किसके लिए, सिविल सर्वेंट्स को रिक्रूट करने के लिए, ठीक है गाइस। और गाइस इस एक्ट ने और क्या प्रोवाइड किया, इस एक्ट ने जो स्टैट्यूटरी कमीशन जो थी, ठीक है, inquiry into the report on its working after ten years of its coming into force. ठीक है, इसने एक स्टैट्यूटरी कमीशन बिठाई इसके ऊपर जो इसको इंक्वायर करेगा इसके 10 साल में फोर्स में आने के बाद। तो इसके बाद साइमन कमीशन, आपने ये सुना होगा कि साइमन्स गो बैक, वाई, वो क्यों कहा गया साइमन तुम वापस जाओ, हमें आपकी जरूरत नहीं है। ठीक है, देखो ये साइमन कमीशन क्या है कि नवंबर 1927 में क्या हुआ कि 2 इयर्स बिफोर द शेड्यूल, शेड्यूल के 2 साल पहले ही ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, उन्होंने एक 7 मेंबर की स्टैट्यूटरी कमीशन बनाई। उसका चेयरमैन किसको रखा गया, सर जॉन साइमन को, इसलिए इसको साइमन कमीशन कहा जाता है कि वो जो इंडिया की कंडीशन है उस पर रिपोर्ट करेगा इसके न्यू कॉन्स्टिट्यूशन में। ठीक है, लेकिन जो जितने भी मेंबर जो थे कमीशन के वो सब क्या होंगे, ब्रिटिश होंगे, इसलिए सारी पार्टीज ने क्या कर दिया, इस कमीशन को बाइकआउट कर दिया। ठीक है गाइस, तो अब इस कमीशन ने क्या किया, इसने इसकी रिपोर्ट को सबमिट किया 1913 में और रिकमेंड किया abolition of dyarchy, extension of responsible government in the provinces. ठीक है, इसने कहा कि यहाँ पे फेडरेशन होनी चाहिए ब्रिटिश इंडिया की और प्रिंसली स्टेट्स की एक फेडरेशन की एस्टैब्लिशमेंट होनी चाहिए और जो कम्युनल इलेक्टोरेट जो है वो कंटिन्यूएशन उसका होना चाहिए। ठीक है, इन प्रपोजल्स को जो कमीशन के प्रपोजल थे, प्रपोजल थे उनको देख के ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, उसने 3 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को एक कन्वे किया। ठीक है, उसमें ब्रिटिश गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव थे, ब्रिटिश इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव थे, इंडियन प्रिंसली स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव थे। ठीक है, इन डिस्कशन पे क्या हुआ, एक व्हाइट पेपर जो है कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म पे, यानी कि उसको प्रिपेयर कर दिया और सबमिट कर दिया joint select committee of the British parliament, उसके सामने उसको सबमिट कर दिया। तो जो इस कमेटी की जो रिकमेंडेशन थी उनको इनकॉर्पोरेट कर दिया कुछ चेंजेस के साथ। उसके बाद आ गया गाइस हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को देखने से पहले हम यहाँ पे देखते हैं कम्युनल अवार्ड। तो कम्युनल अवार्ड क्या है गाइस, 1932 अगस्त में क्या हुआ कि रामसे मैकडोनाल्ड जो थे ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने एक रिप्रेजेंटेशन की स्कीम को अनाउंस कर दिया जो माइनॉरिटी की रिप्रेजेंटेशन होगी, जिसको उन्होंने कहा क्या नाम दिया, कम्युनल अवार्ड नाम दिया। ठीक है, ये अवार्ड जो है ना सिर्फ कंटिन्यू रहेगा separate electorate for Muslim, Sikhs, Indian Christians, Anglo Indians, Europeans, उनके लिए नहीं, बट आल्सो इसने इसको एक्सटेंड कर दिया जो डिप्रेस्ड क्लासेस होंगे जिन्हें हम शेड्यूल कास्ट कहते हैं, ठीक है, उनके लिए भी कम्युनल अवार्ड की स्कीम को एक्सटेंड कर दिया। ठीक है, तो क्या हुआ देखो, अब जब सारे इस जो साइमन कमीशन की जो उसने रिपोर्ट यहाँ पे दी थी सब दुखी हो गए। ठीक है, तो गांधी जी भी दुखी हो गए ना इसके ऊपर। उस वक्त वो जेल में थे, कहां पे थे गाइस, जेल में थे। और जब उन्होंने क्या किया, क्यों दुखी हो गए, जब इन्होंने कम्युनल जब मतलब देखो हर कोई अगर हिंदू है तो उसको हिंदू ही चुनेंगे, मुस्लिम है तो उसको मुस्लिम ही चुनेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे, उससे क्या हो जाएगा ना, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाएगी सोसाइटी में। ठीक है, तो उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने फास्ट अनटू डेथ ले लिया, ठीक है, अनशन पे बैठ गए। कहां पे? यर यरावदा जेल, कहां पे है? पूना में, ठीक है। To get the award modified, वो इस चाहते थे कि इस अवार्ड को मॉडिफाई किया जाए, यानी कि जो रामसे मैकडोनल्ड ने कम्युनल जो अवार्ड क्या किया उसको वो किया, तो उसने गांधी जी ने क्या किया, वो क्या कर दिया, अनशन पे बैठ गए जेल में। उन्होंने कहा कि इस एक्ट को क्या कर दो, मॉडिफाई करो। एट लास्ट क्या हुआ, एक एग्रीमेंट हुआ कांग्रेस के लीडर के बीच में और डिप्रेस्ड क्लासेस के बीच में कांग्रेस की, ठीक है, इनके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ। तो इस एग्रीमेंट को कहा जाता है गाइस पुणे पैक्ट, ठीक है। इसने क्या रिटेन किया कि हिंदू जॉइंट इलेक्टोरेट जो है वो क्या देंगे, रिजर्व सीट दी जाएगी डिप्रेस्ड क्लासेस को, ठीक है गाइस। ये था हमारा पुणे पैक्ट। तो गाइज ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, अब इस वीडियो को हम यहीं पे कुछ क्वेश्चन के साथ इसको खत्म करते हैं। Which of the following is are true regarding the Morley Minto reform, अभी हमने पढ़ा, ठीक है। Satyendra Nath Sinha became the first Indian to join the viceroy executive council, क्या ये ठीक है। द रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस सेपरेट इलेक्टोरेट्स, क्या इस रिफॉर्म ने सेपरेट इलेक्टोरेट्स को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया? Only one, only two, both one and two, neither one nor two. इसका आंसर क्या है गाइस? इसका आंसर मुझे पता है आपको आता है, अगर नहीं आता है तो देखो इसका आंसर क्या। इसका आंसर है गाइस ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बोथ वन एंड टू, पहला भी ठीक है दूसरा भी ठीक है, ठीक है। 1909 का जो एक्ट जो है MORLEY मिंटो रिफॉर्म जो है उस वक्त सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो इंडिया के लिए बनाए गए थे, ठीक है। और जो लॉर्ड मिंटो जो थे वो कौन थे, वाइसराय ऑफ इंडिया थे, ठीक है। It was to appease the moderates, ये जो मॉडरेट्स थे उनको अपीज करने के लिए एक्ट बनाया गया था। इसका पहला ऑप्शन भी ठीक है, दूसरा ऑप्शन भी ठीक है गाइज, ठीक है। तो गाइज अगला क्वेश्चन है, Which of the following is are true regarding the Government of India Act 1919? तो Government of India Act 1919 के रिगार्डिंग कौन सा इनमें से ऑप्शन ठीक है? पहला ऑप्शन है it abolish dyarchy introduced by 1919 Morley Minto reforms, पहला option. It introduce direct election in the country, इसमें से कौन सा ऑप्शन ठीक है? Only one, only two, both one and two, neither one nor two. क्या करेंगे, पहले आप इसको आंसर देंगे, वीडियो को पास करके फिर आप आंसर देखेंगे इसका। तो गाइज इसका आंसर है ओनली टू, यानी कि दूसरा ऑप्शन इसका ठीक है। ट्वेंटी अगस्त 1919 को क्या हुआ, पहली बार ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया कि इसका ऑब्जेक्टिव जो है जो सिर्फ ग्रेजुअल, ग्रेजुअल इंट्रोडक्शन है गवर्नमेंट में, इंडिया में क्या करना, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को बनाना। यानी कि पहला ऑप्शन इसका गलत है, दूसरा ऑप्शन इसका गाइस ठीक है। देखो इसका ये पहला ऑप्शन था कि क्या इसने डायआर्की को जो 1909 में, वो तो डायआर्की तो 1909 में इंट्रोड्यूस नहीं हुई थी, ठीक है, पहला ऑप्शन इसने गलत हो गया। तो दूसरा ऑप्शन इसने बताया कि इसने डायरेक्ट इलेक्शन कंट्री में क्या किए, क्या किए, इंट्रोड्यूस किए, यस किए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is are true regarding the charter act of 1833। इनमें से चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में कौन सा ठीक है? Laws under जो एक्ट ऑफ 1833 थे क्या उनको रेगुलेशन बताया गया? ठीक है, बनाया गया। जैसे मैंने बताया था पीछे कि लॉज को जो है वो कौन सा एक्ट था, ठीक है, लॉज को रेगुलेशन बताया जाता था, ठीक है, उसके बाद उनको एक्ट बताया जाने लगा। It made the East India Company a commercial as well administrative body. क्या इसने ईस्ट इंडिया कंपनी को कमर्शियल और एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बनाया? इसका आंसर है only one, only two, both one and two, neither one not two. इसका आंसर देखते हैं गाइस क्या है। पहले वीडियो को पॉज करेगा, इसका आंसर देखेगा, फिर आप इसका आंसर देखिएगा गाइस। तो गाइज ये दोनों ऑप्शन गलत है, नीदर वन आर टू इसका आंसर आएगा। यानी कि चार्टर एक्ट ऑफ 1833 जो है ये एक फाइनल स्टेप था सेंट्रलाइजेशन ऑफ ब्रिटिश इंडिया, ठीक है। और जो लॉ जो है प्रीवियस एक्ट के तहत उनको रेगुलेशन बोला जाता था, ठीक है। इसके बाद क्या बोला जाता था, उनको एक्ट बोला जाता था, ठीक है गाइज। ये थे हमारे आज के कुछ क्वेश्चन जो हमने यहाँ पे डिस्कस कर दिए। गाइज मैं चाहता था कि इस वीडियो को, इस लेक्चर को मैं आज पूरा ही खत्म कर दूं, लेकिन गाइज ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है, इसलिए मैं इस वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूं, ठीक है गाइज। तो अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो गाइज जरूर इस वीडियो को लाइक करेगा, कमेंट करके अपनी फीडबैक दीजिएगा मुझे, जो क्वेश्चन मैंने पूछे हैं प्लीज उनका आंसर दीजिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड के साथ भी। तो गाइस इसकी पीडीएफ जो है वो मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाती है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं। और गाइस हमारा फेसबुक जो ग्रुप है उसको ज्वाइन करना ना भूले, क्योंकि हम वहां पे डेली क्वेश्चन आंसर पूछते हैं, ठीक है। और गाइस ये वेबसाइट है, इसको विजिट कीजिए, यहाँ पे आपको क्विज मिल जाता है, आप यहाँ पे क्विज भी अटेम्प्ट कर सकते हो गाइस। तो ये थी हमारी आज की पूरी वीडियो, इसको यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you.